फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई अपडेट्स में आज हम देखेंगे कि कल जो चयनित और वेटिंग अभ्यर्थियों ने जो ट्विटर अभियान छेड़ा था वो क्या रहा, उसका क्या परिणाम निकला और सीएम साहब का एक स्टेटमेंट है कि खजाना खाली है, तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो मैं डिटेल में जाऊं उससे पहले जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को प्रेस करें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ। तो आइए हम डिटेल में देखते हैं। ये कल उज्जैन में सीएम शिवराज जी ने एक जो स्टेटमेंट दिया है, उन्होंने कहा है कि शिवरा मध्य प्रदेश का खजाना खाली है, चवन्नी भी नहीं बची, ऊपर से कोरोना की तीसरी लहर का संकट। तो ये खैर चिंताजनक बात तो है ही, लेकिन इससे चयनितों की चिंता भी बढ़ती है, क्योंकि एक समय इनका स्टेटमेंट ऐसा आ रहा था कुछ दिनों पहले तक कि हम कोई भी कमी नहीं आने देंगे प्रदेश में, कोई भी काम रुकेगा नहीं। अब इनके स्टेटमेंट कल से चेंज हुए हैं कि खजाना खाली है, चवन्नी भी नहीं बची है। तो आप ये दो तरह के स्टेटमेंट का आप एनालिसिस करें क्या हो सकता है। और आगे देखते हैं कि कल ट्विटर ट्रेंड कैसा रहा। आपको पता है hashtag announce M P TET joining now नामक हैशटैग को ट्रेंड करवाया था और ये काफ़ी अच्छे रैंकिंग तक गया। मध्य प्रदेश की बात करें तो ये नंबर वन रहा कल और करीब साढ़े चार लाख ट्वीट्स किए गए। ये देखिए अलग अलग समय पर, ये थोड़ा पहले का है, इसमें चार लाख ट्वीट्स दिखाए जा रहे हैं मध्य प्रदेश में, और भोपाल में तो नंबर वन रहेगा ही, ऑब्वियसली है ये। इसके अलावा मध्य प्रदेश कांग्रेस ने भी समर्थन में ट्वीट किया था कि मध्य प्रदेश चयनित शिक्षक संघ के सदस्य अपनी नियुक्तियों के लिए रोज प्रदर्शन कर रहे हैं और शिवराज सरकार आंख मूंदे है। शिवराज जी बेरोजगार युवाओं के साथ इतना छल अच्छा नहीं। तो ये समर्थन में ट्वीट किया था उन्होंने। ये देखिए, ये करीब शाम की बात है कि जब दो लाख नवासी हज़ार ट्वीट्स हुए थे, ये तब का अपडेट है। और उज्जैन का जो चयनित शिक्षक संघ की टीम है उसने कल महाकालेश्वर मंदिर में जाकर अर्जी लगाई है कि वो कुछ कृपा करें, नेताओं को, सरकार को सद्बुद्धि दें ताकि वो चयनितों को जल्द से जल्द ज्वाइनिंग दे पाएँ। तो इसके लिए उन्होंने अर्जी लगाई है महाकालेश्वर मंदिर में।
ये देखिए, ये फोटोग्राफ्स हैं। दूसरा, ओबीसी आरक्षण का जो मुद्दा है उस पर पक्ष और विपक्ष दोनों में अब बयानबाजी हो गई है, होने लगी है। जैसे कमलनाथ जी ने कहा, सरकार गंभीर नहीं इसलिए अटका ओबीसी आरक्षण। तो इसका जवाब शिवराज सिंह जी ने भी दिया है। अभी कमलनाथ जी ने क्या कहा है ये मैं बता देता हूँ। उन्होंने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस सरकार ने वर्ष 2019 में पिछड़ा वर्ग का आरक्षण 14 से बढ़ाकर 27 किया था, लेकिन शिवराज सरकार ने इसे लागू व अमल करने के कोई गंभीर प्रयास नहीं किए। इस आरक्षण के खिलाफ हाई कोर्ट में कुछ याचिकाएं दायर की गईं, लेकिन सरकार द्वारा उचित पैरवी नहीं किए जाने से प्रदेश में पिछड़ा वर्ग के लिए बढ़ा हुआ आरक्षण अब तक लागू नहीं हो पाया है। अगर सरकार सशक्त पक्ष रख इसका समर्थन करे तो मध्य प्रदेश के पिछड़ा वर्ग को 27 परसेंट आरक्षण का लाभ जल्द और ज़रूर मिल सकता है। तो ये कहना है कमलनाथ जी का। इसके जवाब में शिवराज सिंह जी ने कल क्या कहा है, हमेशा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ओबीसी का कांग्रेस ने नुकसान किया है, यह उसका जवाब दिया है उन्होंने। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस ने हमेशा इन पिछड़े वर्गों का नुकसान किया है। पिछड़ा वर्ग आरक्षण को लेकर कांग्रेस की नीयत ठीक नहीं रही। कमलनाथ सरकार पहले अध्यादेश लेकर आई, फिर उस पर स्थगन करा दिया। कांग्रेस सरकार ने इस पर कोई काम नहीं किया। भाजपा सरकार ही पिछड़ा वर्ग आरक्षण को लेकर प्रयास कर रही है। कमलनाथ ने एक दिन पहले कहा था कि पिछड़ा वर्ग की अनदेखी हो रही। तो ये बयानबाजी का दौर अब शुरू हो गया है और ये जो बयानबाजी का दौर शुरू हुआ है ये आगामी पंचायत और निगम चुनावों को देखते हुए दोनों पार्टियां अब बयानबाजी करना शुरू कर दिया है उन्होंने, ताकि कैसे भी ये पिछड़ा वर्ग और एस सी एस टी इनके वोट्स को ये टेक ओवर कर पाएँ। यही इनका ध्येय है, मकसद है, और बाकी जनता का जो बेनिफिट होना चाहिए उसकी तरफ दोनों का ही ध्यान नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये अपडेट्स थी आपके लिए और हम जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में।